राजस्थान में गृहमंत्री अमित शाह बीजेपी की परिवर्तन यात्रा के दूसरे चरण का आगाज कर चुके हैं। इस दौरान पूर्व मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे को अमित शाह की तारीफों के पुल बांधते हुए देखा गया और अब उनकी बातों के सियासी मायने निकाले जाने लगे हैं। परिवर्तन यात्रा के दौरान अमित शाह ने भी वसुंधरा राजे की तारीफ में कुछ शब्द कहे और अब दोनों नेताओं ने जो बातें कही हैं उस पर सियासी चर्चा का दौर चल पड़ा है। लोगों का कहना है कि अमित शाह वसुंधरा को केंद्रीय भूमिका में लाना चाहते हैं, लेकिन वसुंधरा राजस्थान छोड़ना नहीं चाहती हैं। यही वजह है कि पार्टी ने वसुंधरा को सीएम फेस घोषित नहीं किया है। राजस्थान के उदयपुर में अमित शाह और वसुंधरा राजे को मंच साझा करते हुए देखा गया। इस दौरान दोनों के बीच में अच्छी दोस्ती देखने को मिली। इस दौरान राजे का भाषण नहीं रखा गया था, लेकिन अमित शाह ने जोर देकर उन्हें रैली को संबोधित करने को कहा। अमित शाह ने कहा कि जब तक पूर्व मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे रैली को संबोधित नहीं करेंगी, वो नहीं बोलेंगे। लोगों का कहना है कि अब तक बीजेपी वसुंधरा को किनारे करने की कोशिश कर रही थी, लेकिन अमित शाह के साथ मंच पर जो केमिस्ट्री नजर आई है, उससे ये संकेत मिल रहे हैं कि बीजेपी ने राजस्थान में अपनी जगह व्यवस्थित कर ली है। इस रैली के दौरान राजस्थान की पूर्व मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे ने अशोक गहलोत पर निशाना साधा है और कहा है कि वो मुफ्त बिजली की बात कर रहे हैं, लेकिन जब बिजली ही नहीं है तो फिर मुफ्त में कैसे दी जाएगी। राजे ने कहा कि गांव में 22 से 24 घंटे घरेलू बिजली दी जाती है, लेकिन कांग्रेस ने इसे पूरी तरह से चौपट कर दिया है। प्रदेश में पेपर लीक हो रहे हैं जो युवाओं के भविष्य को खतरे में डाल रहे हैं। बच्चियों के आपत्तिजनक वीडियो बनाना, उन्हें ब्लैकमेल करना, उनके खिलाफ अत्याचार होना, ये सब कुछ आम बात हो गया है। अब तक महिला पुरुष चुप थे, लेकिन अब नारी शक्ति गहलोत सरकार को बदल कर रहेगी।